हेलो एवरीवन, तो कल से एक चर्चा चल रही है pan 2.0 Kya Hai pan 2.0 और क्या इसके आने से हमारा पुराना पैन बर्बाद हो जाएगा, क्या उसका कोई अहमियत नहीं रह जाएगा, ये सारी बातें हम अपनी आज के इस सेशन में करने वाले हैं। तो जैसे आप लोग न्यूज़ हेडलाइन देख सकते हो कि pan 2.0 project को अप्रूवल मिल गया है कैबिनेट के द्वारा, और अब इसके बारे में हम थोड़ा सा और पढ़ेंगे। तो बेसिकली अभी क्या है कि pan 2.0 तो हमारे देश में जो cabinet committee on economic affairs है, जिसको लीड किया जा रहा है प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा, इन्होंने अप्रूवल दे दिया है pan 2.0 project income tax department के। तो इनके मुताबिक जो प्रोजेक्ट है इसके लिए इन्होंने अपनी तरफ से जो फाइनेंशियल आउटले दिया है ये दिया है 1435 करोड़ का, यानी सरकार ने इतना इस प्रोजेक्ट में एलोकेशन किया गया है जिसका यूटिलाइज करके इसको सक्सेसफुली इंप्लीमेंट किया जाएगा। लेकिन pan 2.0 है क्या, ये समझते हैं। सबसे पहले तो हम ये समझेंगे कि बेसिकली ये पैन क्या होता है, ठीक है। तो देखो बेटा, पैन क्या होता है आप सभी लोगों को पता है, आपके पास में भी शायद, अ, पैन होगा। ये एक परमानेंट अकाउंट नंबर होता है, अल्फा न्यूमेरिक आइडेंटिफायर होता है, ठीक है। तो एक कार्ड में आपको मिलता होगा, pan card होता है जो अल्फा न्यूमेरिक होता है। जैसे आप लोग मान लो कहीं जॉब कर रहे हो या आपका कोई अकाउंट है या कुछ भी है, तो लोगों के पास में अपना एक पैन होता है, ठीक है। अब इस पैन में 10 डिजिट के आपके नंबर्स होते हैं जो अल्फा न्यूमेरिक होते हैं। अल्फा न्यूमेरिक का मतलब है कि अल्फाबेट्स भी हैं, नंबर्स भी हैं। अगर आप लोग इसको ध्यान से देखोगे तो जनरली जैसे जो फोर्थ डिजिट होता है वो क्या सिग्निफाई करता है कि ये किसका है। जैसे आपकी कंपनी आपको देगी तो वो सी लिखा होगा, किसी ट्रस्ट का होगा तो टी लिखा होगा, अगर आपका खुद का बना हुआ है तो वो पी लिखा होगा, पर्सन को, आ, सिग्निफाई करेगा, तो वो हमेशा फोर्थ कैरेक्टर ये चीज़ बताता है। और जो फिफ्थ होता है वो आपका जो सरनेम है उसका इनिशियल रहता है वहाँ पे। जैसे मान लो मेरा त्रिपाठी है तो मेरा टी है उसमें, ठीक है। तो ये पैन होता है। बेसिकली पैन एक लिंक होता है इनकम टैक्स पेयर और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के बीच का, ठीक है, कि भाई आप कितना टैक्स पे कर रहे हो, आपकी क्या सैलरी है, हर चीज़ का एक लेखा जोखा इस पैन के अंदर रहता है ताकि हर एक चीज़ क्लियर रहे। क्यों ज़रूरी होता है इशू करना? ताकि जो मनी लॉन्ड्रिंग जैसी चीज़ें उनको कम किया जा सके। अब किसी के जो इनकम है उसी के ही हिसाब से तो वो खर्च कर रहा है, ऐसा तो नहीं है कि इनकम जो है उसका डेढ़ दस गुना खर्चे कर रहा है तो कहाँ से कर रहा है, मतलब कि कुछ गलत काम कर रहा है। किसी की इनकम 15 लाख है, अगर वो दो-दो करोड़ रुपए खर्चे कर दे रहा है तो जाहिर बात है कि कुछ ऊंचा नीचा कर रहा है तभी तो कर पा रहा है। अब आप लोग खुद ही सोचो ना, 50,000 से ज्यादा आप लोग शॉपिंग करोगे तो भी इसकी डिमांड की जाती है, भाई दिखाइए जरा अपना, ठीक है। तो दिखाने के बाद से फिर फर्दर, अ, आगे बढ़ाई जाती है, शॉपिंग को आगे करते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली एक नज़र रखना चाहती है सरकार कि जो भी लोगों की इनकम है क्या उसी दायरे में लोग कर रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि उससे ज़्यादा खर्चे करना, अगर कर रहे हैं तो कहाँ से आ रहा है, इस इनकम का क्या सोर्स है, क्योंकि गलत तरीके से कमाए हुए पैसे को मार्केट में से सही तरीके से यूज कर देना, this is money laundering, जो गलत होता है किसी भी देश के लिए। तो उस वारदात को भी रोकना, ये सब अगर सही यूज किया जा रहा है पैन का तो किया जा सकता है, ठीक है। तो PAN is simply a linkage in between income tax payer और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, उनके बीच का एक लिंक होता है। इसके थ्रू बहुत कुछ पता चल जाएगा, ठीक है, कि आपने कितना टैक्स पे किया है कितना नहीं। मान लो कोई व्यक्ति है जो टैक्स स्लैब में नहीं भी आ रहा तब भी वो रिटर्न फाइल करता है, तो भी उसको इसकी जरूरत पड़ती है। तो हर एक लेखा जो जोखा इसके अंदर रहता है, ठीक है। So that is only PAN, ठीक है। तो ये लिखा हुआ है अल्फा न्यूमेरिक आइडेंटिफायर जो कंसिस्ट करता है टेन कैरेक्टर्स का, लैमिनेटेड कार्ड होता है जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट क्या करती है, देती है अपनी तरफ से। ये प्रोवाइड किया जाता है किसी को भी अपॉन एप्लीकेशन और allocated directly by department without a formal request, ठीक है। तो जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है ये इसका यूज करती है ताकि मॉनिटर कर सके ट्रांजैक्शंस जो भी इंडिविजुअल्स के साथ है उसको देख सके। साथ ही साथ में तमाम एक्टिविटीज जैसे टीडीएस टीसीएस फाइल करते हैं लोग, उसको देखना, हर चीज को देखती है। तो इंट्रोडक्शन किया गया था पैन का ताकि स्ट्रीमलाइन कर सके कनेक्शन तमाम डॉक्यूमेंट्स का, एक्टिविटीज का, टैक्स पेमेंट का, असेसमेंट का, हर चीज को किया जा सके। यहाँ से एक बहुत ही क्विक इन्फॉर्मेशन मिलती है और जो भी डिटेल्स होते हैं वो इन्वेस्टमेंट और उनकी बिजनेस एक्टिविटीज से जोड़ी जा सकती है। तो इससे बेसिकली एक नज़र होती है और लोग जो है आराम से अपने मुताबिक कोई भी कहीं भी पैसे खर्च कर दें, कुछ भी कर दें, पैसे को ऊंच नीच कर दें, ऐसा नहीं कर सकता इनकम टैक्स की मदद से। लेकिन आज के समय में भी बहुत लोग उसका जो है गलत इस्तेमाल कर लेते हैं और आज के समय में भी ब्लैक मनी उस हद तक शायद नहीं कर्ब हो पा रही है। खैर, इन सबका एक सोल्यूशन आया विच इज pan 2.0। तो pan 2.0 से क्या हो जाएगा बेटा, pan 2.0 में बेसिकली जो परमानेंट अकाउंट नंबर या पैन है इसको क्या किया जाएगा, इसको डिजिटाइज किया जाएगा, ठीक है, कंप्लीटली। अभी तक pan card के ऊपर कोई क्यूआर कोड नहीं होता, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का ऐसे लोगो सा होता है, होलोग्राम टाइप का आपको देखता होगा ना। तो अब ये लोग क्या करने वाले हैं, अब ये कंप्लीटली ऑनलाइन होगा और इसमें साथ में क्यूआर कोड भी होगा उस pan card पे। तो उस क्यूआर कोड को जैसे ही क्या किया जाएगा, जैसे ही उसको स्कैन किया जाएगा तो उस जिस भी बंदे का पैन है उसकी सारी history related to tax everything एकदम से एक साथ आ जाएगी। उससे पता चल जाएगा कि हाँ इन्होंने कितनी पेमेंट करी है, क्या इनकी इनकम एंड एवरीथिंग, वो बिल्कुल क्लैरिटी रहेगी सामने, ठीक है। तो ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है, कॉमन बिजनेस आइडेंटिफायर होगा, हर एक डिजिटल प्लेटफॉर्म पे इसका यूज किया जा सकता है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का जो pan 2.0 है, ये तमाम एडवांटेजेस हैं, टेक्नोलॉजी ड्रिवन होगी। क्या क्या एडवांटेजेस हैं, सबसे पहला तो ये है कि इसकी सर्विस डिलीवरी और क्वालिटी इंप्रूव रहेगी। सिंगल सोर्स ऑफ ट्रूथ, मतलब कि एक सोर्स रहेगा जहां से हर एक इंफॉर्मेशन आसानी से मिल जाएगा। इको फ्रेंडली प्रोसेस रहेंगे और जितना ज़्यादा हो सकेगा उतनी बेहतर सिक्योरिटी और ऑप्टिमाइजेशन रखी जाएगी। ये ई गवर्नेंस इनिशिएटिव है, यानी कि जितना ऑनलाइन ज़्यादा से ज़्यादा अपने इनिशिएटिव्स को करना, डिलीवरी करना सिटीजन्स के लिए अलग अलग सर्विसेज की, तो ये ई गवर्नेंस इनिशिएटिव है pan 2.0, जिसके लिए सरकार ने क्या बताया है कि सरकार ने इसके लिए 1435 करोड़ दिए हैं। तो बेसिकली ऐसा नहीं है कि आपका पैन रद्द हो जाएगा या कुछ हो जाएगा, वही पैन है, चीज़ें ऑनलाइन हो जाएंगी और pan card में क्यूआर कोड मिल जाएगा, ठीक है। सरकार इसको जल्द से जल्द इंप्लीमेंट करने की बात कर रही है और सरकार ने कहा है कि इसके आने से चीज़ें बिल्कुल स्ट्रीमलाइन हो जाएंगी, हर एक प्रोसेस ऑनलाइन हो जाएगा। जितना ज़्यादा चीज़ें ऑनलाइन होती हैं ट्रांसपेरेंसी उतनी बढ़ती है, अकाउंटेबिलिटी उतनी बढ़ती है, ठीक है। आप लोग मुझे ये बताइएगा कि इनकम टैक्स डे कभी मनाया जाता है या नहीं, और मनाया जाता है तो कब मनाया जाता है। ऐसी बहुत सारी चीज़ों को अगर आप डीप में डिस्कस करना चाहते हो तो आप मेरे करंट अफेयर्स की क्लास में मुझे ज्वाइन कर सकते हो मॉर्निंग 6:45 AM banking wallah यूट्यूब चैनल पर। Thank you so much, फिर मुलाकात होगी। Take care, love you, bye bye.